हलो एवरिवन कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका मेरे चैनल प्रिया क्रीमी क्रियेशन में आज मैं एक नई रेसिपी लेकर क्याई हूँ जिसका नाम है वैनिला आइस क्रीम जो मैं बहुत ही कम इंग्रीडियन के साथ बनाई हूँ और यह बहुत ही सॉफ्ट एंड क्रीमी बनता है और इसे बनाना बहुत ही सिंपल है यह एस क्रीम मार्केट के ऐस क्रीम से चादा अच्छा बनता है और खाने भी बहुत टेस्टी लगता है तो चलिए हम बिना देरी किये इसे बनाना स्टार्ट करते हैं अब बरतन लिए जिसमें हाफ कप हम दूट डालेंगे और हाफ कप मिलको एक बॉल में डालेंगे तो टेबल स्पून सुगर एट करेंगे हाफ टेबल स्पून कॉर्ण फ्लार उसे भी आइट करेंगे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे जिसे इसमें लंस ना रहे हाफ कप दूद मैंने जो बरतन में रखा था उसे हम गैस में जिसे इसमें एक उबाल आ जाए दूद में उबाल आ गया है अब हम सुगर कॉर्ण फ्लार वाले दूद को इसमें डालेंगे और लगतारी से हम चलाते रहेंगे इस आइसक्रीम का टेस्ट और अच्छा बनाने के लिए हम इसमें 2 टेबल स्पून मिल्क पॉडर डाल सकते ह हैं बट मैंने इसमें मिल्क पॉडर नहीं आइड किया है दूद गाढ़ा हो गया है अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे ठंड़ा होने के लिए रख देंगे अब देख सकते हैं दूद ठंड़ा हो गया है अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं हम एक बड़ा बॉल लेंगे इसमें एक कप वीपिंग क्रीम डालेंगे इस वीप क्रीम को हम इस इलेक्ट्रिक बीटर से बीट कर लेंगे हम 3-4 मिनिट के लिए अच्छी तरह से बीट क्रीम अच्छी तरह से ठीक हो गई है अब हम इस इलेक्ट्रिक बीटर को बंद कर देंगे एक बर हम इस पैचुला की हेल्प से इसे अच्छी तरह से चला लेंगे आप देख सकते हैं अब हम इसमें एक टेबलिस्पून वैरी ला एसे डालेंगे अच्छी तरह से चला लेंगे वन फोर्थ कप कंडेंस मिल्क इसे भी आइड करेंगे इसमें जो दूर मैंने गारा करकी रखा था उससे भी हम डालेंगे अ हुआ हुआ है शो यह मच आए कि額प इलेक्ट possono से हम सभी को अच्छी तरह से लिए ईशी तरह से ऊपाहए कि अब हम ए 63 अच्छी तरह से बीट हो गया है अब एक पैचुला से साइड साइड में चो प्रीम लागे रहते हैं उसे भी हम यह अच्छी तरह से और मिक्स कर क्रीम को हम दो बॉल में डालेंगे क्योंकि हम दो तरह से आईस क्रीम सेट करेंगे मैंने in डिवाइट लिया है Kings मैं एक बॉल लेंगे अब इस बॉल में हम वन ड्रॉप पंग फुड कर डालेंगे आप चाहे तो जिल पिलर या ंड्राइब कलेOver यूज़ कर सकते हैं मैं इसे बस हलके हांतों से मिक्स कर रही हूँ आप चाहे तो इसे पूरी तरह से भी मिक्स कर सकते हैं इस क्रीम को हम बॉक्स में डालेंगे मेरे पास ऐसा प्लास्टिक का बॉक्स है आप चाहे तो और भी दूसरे बॉक्स में डाल सकते हैं सेट होने के लिए अब हम इसे नाव से दस घंटे के लिए फ्रीजर में रख देंगे आइस क्रीम सेट हो गया है आप देख सकते हैं कि आइस क्रीम बहुत ही अची तरह से सेट हुआ है चलिए अब हम इसे सर्फ कर लेते हैं एक स्कूपर की हेल्थ से इसे हम निकाल लेंगे आइस क्रीम का गोल सेप देने के लिए हम इसे इस तरीके से निकालेंगे एक बर हम इसे निकाले और दो से तीन बर हम इस तरीके से निकालते रहे तो हमारा आइस क्रीम इस तरीके से गोल प्रूटी फ्रूटी से अपने आइस क्रीम को सजाएंगे आप चाहे तो बादाम या पिस्ता बादाम से भी से सजा सकते हैं अब देख सकते हैं आइस क्रीम कितना सॉफ्ट एंड क्रीमी दिख रहा है मैं दो तरह से आइस क्रीम सेट की थी आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से भी बनाया था आप इस रेसिपी को जरूर ट्राय करें आपकी आइस क्रीम कैसे बनती है आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नही रेसिपी के झाल झाल